हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे siksha ke Uddeshya gyan एवं Pathycharya का लास्ट यूनिट, यूनिट नंबर छः, जिसका नाम है सीखने व मूल्यांकन के दार्शनिक आधार। यूनिट दोस्तों आपका छठा यूनिट बारह नंबर का है और हम कोशिश करेंगे उन सभी महत्वपूर्ण बिंदुओं पर चर्चा करने की, सभी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पर बात करने की, जिनसे आप इस यूनिट में बारह नंबर पक्के कर पाएंगे। तो वीडियो को पूरा देखिए, चैनल पर नए हैं तो Subscribe कर लीजिए इसी तरह के इंफॉर्मेटिव वीडियोज़ के लिए। सबसे पहला टॉपिक हम डिस्कस करते हैं सीखना क्या है। तो सीखना बच्चों की स्वाभाविक क्रिया है। सीखने के तरीके और रुचियों का भी इस पर गहरा असर होता है। बच्चों को मौका मिले तो वे अपनी रुचि और अनुभव के सहारे अपने स्तर की बातें आसानी से सीख लेते हैं। स्वतंत्र चिंतन और सृजनशीलता की जड़ें दरअसल बच्चों की कल्पनाओं में ही छिपी होती है। चीज़ों को बार बार इस्तेमाल और अनुभवों को जगह देने से सीखना सिखाना आसान हो जाता है। सीखना के बारे में इस तरह से आपको बातें ध्यान में रखनी है कि अनुभव से बच्चा सीखता रहता है, जो उसके समाज में घटित घटनाएं होती है उनके आधार पर। सीखना के उद्देश्य की हम बात करते हैं। पहला उद्देश्य है सीखने के अर्थ के दार्शनिक आधार की समझ बनाना एवं सीखने के विभिन्न तरीकों पर चर्चा करना। दूसरा उद्देश्य है मूल्यांकन के साथ आकलन और मापन को एक समझा जाता है, क्या इनमें कोई अंतर है, इस अवधारणा पर समझ बनाना। तो ये दो उद्देश्य आपको महत्वपूर्ण तौर पर ध्यान रखना है। अब हम बात करते हैं सीखने के तरीकों को लेकर के। सीखने का पहला तरीका है रट करके सीखना। हमारे स्कूलों में अक्सर कक्षाओं में रटने के द्वारा बच्चों को पाठ पढ़ाया जाता है। इस तरीके में सीखना मूलतः तत्वों को याद करना है और पूछे जाने पर उनको बताना है, रट करके याद कर लेना कोई भी चीज़ों को। इस तरह से पढ़ाने को एक दक्षिणी अमेरिकी शिक्षाविद पाउलो फ्रेरे ने बैंकिंग का नाम दिया है। इस तरह से सीखने में याददाश्त बहुत बड़ी भूमिका निभाती है। माना गया है कि विद्यार्थी अच्छे होते हैं जिनकी याददाश्त अच्छी होती है। सीखने का पहला तरीका हो गया रटना और दूसरा तरीका है सीखना निर्देशों की एक श्रृंखला के तौर पर। इसमें बच्चों की निर्देशों की एक श्रृंखला को याद करके पालन करना होता है। इसमें माना जाता है कि सीखना टुकड़ों में होता है, यानी कि छोटा-छोटा थोड़ा-थोड़ा कर करके एक टॉपिक अगर आप कंप्लीट याद कर रहे हैं, जैसे सीखने के तरीके, तो पहले हम पहला तरीका पढ़ेंगे उसको याद कर लेंगे, फिर दूसरा तरीका पढ़ेंगे उसको याद कर लेंगे, फिर तीसरा तरीका पढ़ेंगे और तीसरे को याद कर लेंगे। तो इस तरह से टुकड़ों में थोड़ा-थोड़ा करके याद करना। इसमें सभी बच्चे एक तरीके से सीखते हैं परंतु अपनी गति से। कुछ इंटेलिजेंट बच्चे हैं जो टॉपिक को जल्दी कवर कर लेते हैं, कुछ कमज़ोर बच्चे जो बातों को देरी से समझ पाते हैं वो धीरे-धीरे याद करेंगे, तो अपनी अपनी गति से वो टॉपिक को क्लियर कर लेते हैं। इस तरीके के द्वारा सीखने को अभिकर्मित अधिगम कहा जा सकता है। तो अभिकर्मित अधिगम किसे कहते हैं ये भी आपको ध्यान रखना है। इसके बाद में अब हम बात करते हैं तीसरा तरीका है सीखना समझ का निर्माण। इस तरीके में सीखने वाला सीखने की प्रक्रिया में सबसे सक्रिय हिस्सा है। इसके अनुसार बच्चे अपने आसपास की दुनिया और लोगों के संपर्क के आधार पर अपनी समझ बनाते हैं। बच्चे सक्रिय होकर के सोचने, चर्चा करने, अवलोकन करने, अनुमान लगाने, निष्कर्ष निकालने आदि निकालते हुए अपनी समझ विकसित करते हैं। तो इस तरह से सीखने के तीन तरीके आपको ध्यान में रखने हैं। अब हम बात करते हैं मापन को लेकर के। मापन में सबसे पहले हम बात करते हैं कि मापन मुख्यतः आंकड़ों को एकत्रित करने से संबंधित रहता है, जैसे किसी कक्षा में इकाई परीक्षा में विद्यार्थियों के अंक।
यह एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें विद्यार्थी के बाह्य एवं मानसिक विशेषताओं को मापा जाता है। मापन मूल्यांकन का एक हिस्सा है, ये भी आपको ध्यान रखना है। अब हम बात करते हैं मूल्यांकन के बारे में। मूल्यांकन में देखिए, मूल्यांकन शैक्षिक क्रिया का एक अंग है जो छात्रों के व्यवहार का गुणात्मक एवं मात्रात्मक वर्णन प्रस्तुत करता है। मूल्यांकन उनके बारे में निर्णय लेने में सहायता करता है। छात्रों के व्यक्तित्व के विभिन्न पक्षों का मापन ही मूल्यांकन कहलाता है। मूल्यांकन के द्वारा सीखने सिखाने की प्रक्रिया में निम्न क्रियाएं होती हैं, जैसे उद्देश्य, अधिगम अनुभव और विद्यार्थी की जांच। ये कुछ बिंदु आपको मूल्यांकन में ध्यान रखने हैं। अब हम बात करते हैं, अगला बिंदु आता है आकलन। आकलन में देखिए, सीखने की प्रक्रिया का ही एक हिस्सा है जो अध्यापक को यह समझने में मदद करता है कि उसका शिक्षण कैसा होना चाहिए। आकलन गुणात्मक सुधार की प्रक्रिया का अभिन्न अंग है। आकलन के आधार पर ही अध्यापक यह जान सकते हैं कि विद्यार्थी किस हद तक समझ पाते हैं और अभी उन्हें कितना प्रयत्न और करना है। तो आकलन में ये बिंदु आपको ध्यान रखने हैं। आकलन के आधार को लेकर के भी प्रश्न आ सकता है। तो आकलन का आधार है दिन प्रतिदिन के आधार पर और दूसरा आधार है सावधिक, ये आपको ध्यान रखना है। अब हम बात करते हैं आकलन के चरणों के बारे में। पहला चरण है भिन्न भिन्न स्रोतों और विधियों द्वारा सूचना और प्रमाण एकत्रित करना और सूचनाओं के स्रोत। दूसरा चरण है सूचनाओं को दर्ज करना अथवा सूचनाओं की रिकॉर्डिंग करना। तीसरा चरण है एकत्रित सूचनाओं से अर्थ निकालना। अब हम बात करते हैं दोस्तों, अगला महत्वपूर्ण बिंदु आता है आकलन, मूल्यांकन तथा मापन में अंतर। एक बड़ा प्रश्न इस तरह से आ सकता है या फिर अलग अलग पूछ सकता है कि आकलन और मूल्यांकन में अंतर बताइए, या फिर आकलन और मापन में अंतर बताइए, या फिर मूल्यांकन और मापन में अंतर बताइए। तो इस तरह से प्रश्न आ सकता है, आपको जरूर से याद कर लेना है। इनको हम एक सारणी के माध्यम से समझते हुए चलेंगे। पहले हमने डाल दिया है आकलन, दूसरा मूल्यांकन और तीसरा मापन। इस तरह से करेंगे। सबसे पहले अर्थ के आधार पर इनकी बात करते हैं। तो आकलन एक संवादात्मक तथा रचनात्मक प्रक्रिया है जिसके द्वारा शिक्षक को यह ज्ञात होता है कि विद्यार्थी का उचित अधिगम हो रहा है अथवा नहीं हो रहा। ये आपने ठीक से समझ लिया है कि शिक्षक यह जान पाता है आकलन, शिक्षार्थी को जो पढ़ाया जा रहा है, जो टॉपिक पढ़ाया जा रहा है, वो बच्चे को समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है, उसमें अधिगम हो रहा है या नहीं हो रहा, तो वो सब कुछ आकलन से ज्ञात हो पाता है। मूल्यांकन की बात करते हैं तो मूल्यांकन एक योगात्मक प्रक्रिया है जिसके द्वारा किसी पूर्व निर्मित शैक्षिक कार्यक्रम अथवा पाठ्यक्रम की समाप्ति पर, पाठ्यक्रम पूरा कंप्लीट हो गया, पाठ्यक्रम पूरा पढ़ा दिया गया है, उसके बाद में शैक्षिक उपलब्धि की बच्चे को कितना ज्ञात हो गया है, कितना बच्चे ने याद कर लिया है, कितना समझ लिया है, तो उसकी उपलब्धि ज्ञात की जाती है। तीसरा है मापन। मापन देखिए, मापन आकलन मूल्यांकन की एक तकनीक है जिसके द्वारा किसी व्यक्ति या पदार्थ में निहित विशेषताओं का आंकिक वर्णन किया जाता है और माप दिया जाता है कि कितना बच्चे के परसेंटेज लेवल पर, वो सब कुछ आपको ध्यान रखना है। इसके बाद में अब सेकंड हम बात करते हैं उद्देश्य के आधार पर। पहले हम देखेंगे आकलन में इसका उद्देश्य निदानात्मक होता है। शैक्षिक संदर्भ में आकलन का उद्देश्य शिक्षण अधिगम कार्यक्रम में सुधार करना, विद्यार्थियों की अधिगम संबंधित कठिनाइयों को ज्ञात करना होता है। दूसरा है मूल्यांकन में इसका उद्देश्य मूल्य निर्णयन करना होता है। शैक्षिक संदर्भ में मूल्यांकन का उद्देश्य निर्धारित पाठ्यक्रम के समाप्ति पर छात्रों की उपलब्धि को ग्रेड अथवा अंक के माध्यम से प्रदर्शित करना होता है। और आगे मापन देखिए, आकलन और मूल्यांकन की एक तकनीक है, तो ये उद्देश्य के तौर पर बिंदु आपको ध्यान रखना है। अब हम बात करते हैं अवधि के तौर पर।
आकलन में देखिए, यह संपूर्ण अकादमिक अवधि के दौरान निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है और मूल्यांकन पाठ्यक्रम की समाप्ति पर होने वाली प्रक्रिया है और मापन कभी-कभी चलने वाली प्रणाली है। इसके बाद में अब हम बात करते हैं शिक्षण शास्त्र के आधार पर। तो सबसे पहले बात करेंगे आकलन में शिक्षण शास्त्र का हिस्सा है जो पढ़ने पढ़ाने के साथ साथ चलता है। मूल्यांकन में यह पढ़ने पढ़ाने के अंत में उपलब्धियों के वर्गीकरण के लिए किया जाता है और मापन में मुख्य तौर पर व्यक्तित्व के विभिन्न पहलुओं के लिए किया जाता है। इस तरह से आपको ध्यान रखना है। आगे बढ़ते हैं और अब हम बात करते हैं मूल्यांकन आकलन में बदलाव के आधारों को। शिक्षण अधिगम की प्रक्रिया में यह समझा जाता है कि शिक्षक की भूमिका विद्यार्थियों को जानकारी देने की होती है। विद्यार्थी निष्क्रिय रूप से इसे ग्रहण करते हैं। इस तरह के शिक्षण अधिगम की प्रक्रिया में दार्शनिक आधार पर माना जाता है कि ज्ञान का दृष्टिकोण प्रत्यक्षवादी है। इसके विपरीत रचनावादी दर्शन के अनुसार ज्ञान का व्यक्तित्व एवं साथ मिलकर के मनन और सामाजिक अंतःक्रिया के द्वारा निर्माण किया जाता है। आगे हम बात करते हैं कक्षा में मूल्यांकन अनुभवों पर आधारित हो जो बच्चा सीखते समय अनुभव करे, सीखने की प्रक्रिया का मूल्यांकन करें जिसमें निर्णय प्रत्येक सीखने वाले के स्वभाव और गुणवत्ता को आधार बनाकर के लिए जाएं। उपयुक्त बदलाव के पीछे यह विश्वास है कि बच्चे सीखने की प्रक्रिया में जरूर हिस्सा लेंगे और उन इसके होने के लिए वे अपना स्वाकलन भी करेंगे, अपना खुद का आकलन भी करेंगे। आकलन के विभिन्न तरीकों की अब हम बात करते हैं। पहला तरीका है स्व आकलन, यानी कि खुद से खुद का आकलन। बच्चे को स्वयं के ज्ञान के बारे में सोचने, विचार करने के लिए प्रेरित करने का अवसर प्राथमिक कक्षाओं में जानबूझकर के डालना चाहिए, तभी बच्चे अपने अधिगम का आकलन करने और उस पर चिंतन करने में सक्षम हो पाएंगे। स्वयं के सीखने के बारे में इस प्रकार के आकलन अनुभव से बच्चा ज्ञान निर्माण की गहन प्रक्रिया की तरफ बढ़ता है और अपना खुद का आकलन करता है कि मैंने इस टाइम पीरियड में कितना सीख लिया है और मुझे कितना अधिक सीखने की ज़रूरत है, तो वो सब कुछ स्व आकलन में सीख पाएगा। अब हम बात करते हैं समूह आकलन के बारे में, दूसरा बिंदु। इसमें देखिए, बच्चों द्वारा समूह में कार्य करते समय उनके सीखने और प्रगति के आकलन को इस श्रेणी में सम्मिलित करते हैं। शिक्षक को आकलन करना चाहिए कि क्या उन्होंने सामूहिक चिंतन किया है, क्या प्रत्येक बच्चे ने स्वयं की भूमिका का निर्वहन किया है, क्या बच्चे द्वारा निकाले गए समाधान युक्ति संगत है। तो समूह आकलन एक पूरे ग्रुप का आकलन। इसके बाद में अगला बिंदु आता है बच्चों को किसी भी कक्षा में न रोके जाने का औचित्य। किसी भी कक्षा में ना रोकने का मतलब है कि बच्चा अगर किसी कक्षा में फेल हो गया है, अगर आप उसे उसी कक्षा में बार बार रखेंगे, बार बार फेल हो रहा है, तो फिर वह कुंठा का शिकार हो जाएगा, एक हीन भावना का शिकार होगा कि यार मुझे अब पढ़ाई छोड़ देनी चाहिए, या फिर बाकी के जो दोस्त हैं उसके आगे वाली क्लास में चले जाएंगे तो उसका मजाक उड़ाएंगे, तो उस हिसाब से वो फिर विद्यालय छोड़ देता है। तो उन सब के बारे में यहाँ पर बताया है कि कई छात्र परीक्षा में असफल हो जाने के बाद में अगली कक्षा में प्रवेश न लेने के कारण कुंठा के शिकार हो जाते हैं। कभी-कभी बालक में अपराधी प्रवृत्ति जन्म ले लेती है। असफल बालकों के प्रति माता-पिता का व्यवहार भी बदल जाता है, माता-पिता भी सख्ती के साथ में पेश आते हैं। कुछ बालक जो कम धैर्यवान होते हैं आत्महत्या तक का अपराध कर लेते हैं। शिक्षा का उद्देश्य मानव का विकास करना है, न कि उसके जीवन को दुखी बनाना।
आरटीई 2009 में मूल्यांकन व्यवस्था में सुधार किया गया है, जिसके अंतर्गत सतत मूल्यांकन को महत्व दिया गया है। परीक्षा में अंकों के स्थान पर ग्रेडिंग को महत्व दिया गया है। आजकल ऐसी व्यवस्था है कि कक्षा एक से आठ तक के बालक बालिकाओं को किसी भी कक्षा में नहीं रोका जाएगा तथा अगली कक्षा में उसका अध्ययन यथावत रहेगा। यह शैक्षिक व्यवस्था उचित है, इससे बालक तनाव रहित होकर के अपना अध्ययन जारी रख सकेगा। इसके बाद में अब हम बात करते हैं मूल्यांकन से छात्र का सामाजिक स्तरीकरण के बारे में। मूल्यांकन के आधार पर छात्र का सामाजिक स्तरीकरण करने में सहायता मिलती है। आजकल समाज में विद्यालय में प्रवेश लेते समय सरकारी नौकरियों में जातिगत आरक्षण की व्यवस्था है। यदि समुचित मूल्यांकन किया जाता है तो मूल्यांकन परिणामों के आधार पर छात्र को अपनी सामाजिक स्थिति का लाभ प्राप्त हो जाता है, उसे अच्छे विद्यालयों में प्रवेश मिल जाता है तथा सरकारी सहायता भी मिल जाती है। प्रतियोगी परीक्षाओं की प्रगति पर आरक्षण लाभ भी मिल जाता है, जिससे उसका सामाजिक स्तर प्रभावित होता है। इसके बाद में आगे हम बात करते हैं शिक्षक की जवाबदेही। शिक्षक की जवाबदेही है शिक्षण कार्य किस प्रकार से करवाया जा रहा है। तो सामान्यतः शिक्षक का कार्य शिक्षण कराना माना जाता है, परंतु यह कार्य कहते समय जितना आसान प्रतीत होता है, इस कार्य में उतनी ही अधिक जिम्मेदारी है। जिम्मेदारी को पूर्ण करने के लिए शिक्षक को कुछ शिक्षण संबंधित कर्तव्य करने होते हैं। शिक्षण कार्य के इस बंधन को शिक्षक किस स्तर तक निभाते हैं, यही शिक्षक की जवाबदेही कही जा सकती है या कही जाती है। अब हम बात कर लेते हैं जवाबदेही के प्रकार। तो कानूनी जवाबदेही, दूसरी है प्रशासन जवाबदेही, तीसरी है वित्तीय जवाबदेही और चौथी है नैतिक जवाबदेही। इनके बारे में ज़्यादा डिटेल में हम बात नहीं करेंगे, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको शॉर्ट शॉर्ट में याद करना है। ज़्यादा डिटेल में हम जाएंगे तो वीडियो घंटे भर का वीडियो हो जाएगा। और फिर देखिए कम समय बचा है तो ऐसे में ज़रूरी है कि हम सिर्फ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पर ही बात करें। और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स अगर आप याद रख लेंगे तो उनके अंदर तो आप थोड़ा सा अपने मन से भी जोड़ करके लिख देंगे, तब भी आपका आंसर सही होने के चांसेस रहेंगे। अगर हम ज़्यादा डिटेल में पढ़ेंगे तो फिर वीडियो लंबे होंगे और आपको याद भी नहीं हो पाएंगे, आपको लगेगा कि यार कितना बड़ा सिलेबस है, कवर नहीं हो पा रहा। तो उन सब दिक्कतों को दूर करने के लिए हम कोशिश कर रहे हैं कि छोटे से छोटा वीडियो बने और उसमें सभी जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं उनको कवर किया जाए। तो इसी को देखते हुए अब हम आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं सतत एवं व्यापक मूल्यांकन सीसीई के बारे में। आपको जरूर से याद कर लेना है। मैं कोशिश करूंगा इसके ऊपर एक अलग से वीडियो बना देने का। सतत एवं व्यापक मूल्यांकन दोस्तों आपके ज़्यादातर सब्जेक्ट्स में आपको देखने को मिलेगा, हिंदी इंग्लिश उन सब में भी सतत एवं व्यापक मूल्यांकन सीसीई के बारे में आपको जरूर से याद करना है। इसमें देखिए सीखना एक सतत प्रक्रिया है, अतः मूल्यांकन भी सतत होना चाहिए। इस प्रक्रिया में व्यापकता को भी ध्यान में रखा जाना आवश्यक है, जिससे कि शिक्षा के उद्देश्य एवं सरोकारों की पूर्ति की जा सके। मूल्यांकन अवलोकन, सूचनाएं एकत्रित करने और उन सूचनाओं के आधार पर निर्णय लेने का एक तरीका है। मूल्यांकन क्या है? अवलोकन और सूचनाएं एकत्रित करने और उन सूचनाओं के आधार पर निर्णय लेने का एक तरीका है। इसके बाद में अब हम बात करते हैं सतत एवं व्यापक मूल्यांकन के प्रमुख जो महत्वपूर्ण पद हैं उनकी अवधारणा के बारे में। चार महत्वपूर्ण पद हैं जिनमें देखिए पहला है सततता, दूसरा है व्यापकता और तीसरा है आकलन और चौथा है मूल्यांकन। इनके बारे में कुछ कुछ बिंदु हम जान लेते हैं। तो देखिए पहला बिंदु आता है सततता को लेकर के, यानी कि निरंतर जो काम हो रहा है, तो सतत पक्ष आकलन की निरंतरता और आवर्तन पर ध्यान देता है। बच्चों की प्रगति का लगातार अवलोकन करना तथा उनके आधार पर उसके आधार पर शिक्षण योजना बनाना ही रचनात्मक आकलन कहलाता है। अतः मूल्यांकन में सततता होना आवश्यक है। इसके बाद में दूसरा है व्यापकता।
व्यापकता में देखिए, व्यापक बच्चे के व्यक्तित्व के सर्वांगीण विकास के समस्त पहलुओं के आकलन पर ध्यान देता है। व्यापकता बालक को उपलब्ध करवाए जाने वाले अवसरों, विषयों, तरीकों व अनुभवों आदि को आदि में देखी जाती है। तीसरा बिंदु है आकलन। आकलन में देखिए, आकलन छोटे-छोटे उद्देश्यों के लिए किया जाता है। यह निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है, इसमें निरंतर सुधार किया जाता है। यह मूल्यांकन प्रक्रिया का ही एक हिस्सा है, इसके बारे में हमने अभी थोड़ी देर पहले ही पढ़ लिया है। इसके बाद में चौथा बिंदु है मूल्यांकन। यह वह प्रक्रिया है जो बच्चे के सीखने सिखाने की प्रक्रिया के साथ साथ चलती है। मूल्यांकन बड़े लक्ष्य को इंगित करता है तथा निश्चिंतता का बोध कराता है कि हमने इतना तो याद कर लिया है। मूल्यांकन में हमें पता चल जाएगा कि बच्चे ने कितना सीख लिया है और कितना सीखना बाकी है, तो वो उस उन सब के लिए मूल्यांकन किया जाता है। अब हम बात करते हैं, अगला महत्वपूर्ण बिंदु आता है सतत एवं व्यापक मूल्यांकन की प्रक्रिया के अंतर्गत मूल्यांकन के प्रकार। पहला प्रकार है रचनात्मक मूल्यांकन। इसमें देखिए, बच्चे के दैनिक काम पर टिप्पणी देना, बच्चे के बारे में डायरी, नोट, रिपोर्ट बनाते रहना तथा उसके अनुसार सुधारात्मक कदम उठाना, ये सभी रचनात्मक आकलन के रूप में आते हैं। अतः शिक्षक को प्रतिदिन आकलन करता करते रहना चाहिए कि बच्चे ने कितना सीख लिया है इस टॉपिक के बारे में और कितना सीखना बाकी है, उसे किस तरह से सिखाया जाए, उन सब के बारे में रचनात्मक मूल्यांकन के अंतर्गत बातें आपको ध्यान में रखनी है। इसके बाद में दूसरा मूल्यांकन आता है योगात्मक मूल्यांकन। शिक्षण की एक निश्चित अवधि के बाद जब पाठ्यक्रम का कोई खास हिस्सा पूरा हो जाए तब एक समांतराल पर यह देखा जाता है कि बच्चों ने इस दौरान कुल कितना सीखा। यही योगात्मक मूल्यांकन है। इसमें आकलन में एक अंक अथवा ग्रेड दिए जाते हैं। तो ये योगात्मक मूल्यांकन के बारे में आपको ध्यान रखना है कि इस मूल्यांकन में एक टॉपिक पूरा होने के बाद में देखा जाता है कि बच्चे ने कितना सीख लिया है और उसके बाद में उसको अंक दिए जाते हैं या फिर ग्रेड दिए जाते हैं। अब हम बात करते हैं सतत एवं व्यापक मूल्यांकन के उद्देश्यों के बारे में। इसमें देखिए, पहला उद्देश्य है विभिन्न विषयों में निश्चित समय उपरांत बच्चों की प्रगति जानना। दूसरा उद्देश्य है बच्चों के व्यवहार में हुए परिवर्तनों का पता लगाना। तीसरा उद्देश्य है बच्चों की व्यक्तिगत और विशेष जरूरतों का पता लगाना। चौथा उद्देश्य है बच्चे की प्रगति के प्रमाण तय कर पाना। पांचवा उद्देश्य है स्व आकलन हेतु प्रोत्साहित करना। छठा उद्देश्य है सृजनशीलता को बढ़ावा देना। सातवां उद्देश्य है बच्चों में परीक्षा के प्रति जो व्याप्त भय है वह दबाव है उसको दूर करना। तो ये सात कुछ उद्देश्य आपको ध्यान में रखने हैं। अब हम बात करते हैं सतत एवं व्यापक मूल्यांकन की उपयोगिता के बारे में। इसमें पहला बिंदु देखिए, मूल्यांकन लगातार बच्चों को उनकी प्रगति से अवगत करवाता है कि बच्चों ने कितना सीख लिया है, जो टॉपिक पहले पढ़ा है, जो टॉपिक अभी हाल ही में कंप्लीट हुआ है उसको कितना सीख लिया है और कितना सीखना बाकी है, और सीखने के लिए प्रेरित करता है कि अब हमें पूरा सीख लेना है जो बचा हुआ है। दूसरा बिंदु है बालक की आवश्यकता के अनुरूप विविध उपचारात्मक शिक्षण योजनाएं बनाई जाती है। तीसरा बिंदु है बच्चों की उपलब्धि पर सकारात्मक अभिमत और प्रोत्साहन दिया जाता है। चौथा बिंदु है बालकों को अपनी पसंद के क्षेत्र में योग्यता और प्रतिभा का प्रदर्शन करने के लिए अवसर प्रदान किए जाते हैं। पांचवा बिंदु है बालक स्वयं जान पाते हैं कि उन्हें किस क्षेत्र या विषय में और अधिक सीखने की आवश्यकता है। तो इस तरह से ये पांच बिंदु आपको बच्चों के लिए ध्यान में रखना है। और अब हम बात करते हैं शिक्षकों के लिए। शिक्षकों के लिए क्या उपयोगिता रहती है, तो प्रत्येक बालक महत्वपूर्ण है, अपने ज्ञान का निर्माण स्वयं करता है। अध्यापक की भूमिका सहयोगकर्ता की है। बिना भेदभाव के सभी बालकों को शिक्षा देना अति महत्वपूर्ण है।
आकलन मूल्यांकन का स्वरूप भी ऐसा होना चाहिए जिससे प्रत्येक बालक को सहज व समान विकास के अवसर मिले, बालक को किसी प्रकार से ठेस न पहुंचे आदि। तो इस तरह से ये कुछ महत्वपूर्ण बिंदु आपको यूनिट नंबर छः में ध्यान में रखने हैं। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपके सारे डाउट्स इस वीडियो में दूर हो गए हैं। फिर भी कोई डाउट रहता है, फिर भी कोई आपकी समस्याएं रहती हैं, कमेंट करके जरूर बताइए। चैनल पर नए हैं तो Subscribe कर लीजिए इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए। और आप दोस्तों इस पेपर के कंप्लीट वीडियो चैनल पर अवेलेबल हो गए हैं, जिनको आप प्लेलिस्ट में जाकर के यूनिट वाइज देख पाएंगे। इस वीडियो में इतना ही, जल्दी मिलेंगे अगले पेपर के साथ। Thank you for watching this video.